नमस्कार, आप देख रहे हैं Eknews24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन को लेकर आज देश के कई राज्यों में छुट्टी घोषित किया गया है। हालांकि बिहार में ऐसा नहीं है, जिसको लेकर आज केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने बिहार सरकार को निशाने पर लिया है। वहीं तेजस्वी यादव और तेज प्रताप यादव एवं राजद के अन्य नेताओं द्वारा राम मंदिर पर लगातार दिए जा रहे बयानबाजी के लिए आज bjp प्रवक्ता कुंतल कृष्ण ने जमकर निशाना साधा है। तो चलिए खबर में विस्तार से जानते हैं। बक्सर पहुंचे केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे बिहार सरकार पर हमलावर दिखे। उन्होंने कहा कि आज भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर जहां कई राज्यों ने छुट्टी घोषित की है, तो वहीं दूसरी तरफ बिहार सरकार ने छुट्टी नहीं दी। इनको हाथ उल्टा कर नमाज पढ़ने में दिक्कत नहीं है, लेकिन घंटी बजाने में हाथ नहीं उठता है। भगवान क्या है इनको समझ में आ जाएगा। उन्होंने कहा कि बक्सर राम की शिक्षा स्थली है, जहां राम की प्राण प्रतिष्ठा पर इनके नेतृत्व में यहां भी आज पूरे दिन उत्साह जैसा माहौल रहेगा, जिसके लिए रामरेखा घाट से लेकर रामेश्वर मंदिर तक तैयारी चल रही है। वहीं bjp प्रवक्ता कुंतल कृष्ण ने कहा है कि लालू परिवार के बिहार में सत्ता में आने के बाद चारों तरफ राक्षस राज और जंगल राज फैल जाता है, उस पर भी तेज प्रताप यादव ज्ञान दे। पटना के फुलवारी शरीफ और गोला रोड की घटना इसका ताजा उदाहरण है। जाति, धर्म और परिवार देखकर कार्रवाई कर रही है बिहार सरकार। भगवान राम जी की सीख है कि अंतर मन में झांकिए, जिसका पूरा परिवार गरीबों का हक मारकर खाता रहा, वो अंतिम व्यक्ति के भगवान राम पर बोलने का कोई अधिकार नहीं रखता। पूरे देश विदेश के हिंदू आज गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं, लेकिन लालू परिवार उल्टी पुल्टी प्रतिक्रिया देकर तुष्टिकरण की नीति पर चलने में लगा है। तेज प्रताप जी के सपने में नंदी नहीं आते, जिनका चारा उनका परिवार खा गया है। बता दें कि इससे पहले तेज प्रताप यादव ने कहा था कि उनके सपने में भगवान राम आए थे। उन्होंने कहा था कि 22 जनवरी को वे अयोध्या नहीं आ रहे हैं। अयोध्या नरेश भगवान राम ने उनसे सपने में ये भी कहा कि सब ढोंग कर रहा है, हम उस दिन तो जाएंगे ही नहीं। साथ ही बता दें कि तेज प्रताप यादव से पहले लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा था कि भूख लगेगी तो मंदिर जाएंगे क्या, वहां जाएंगे तो आपसे दान लिया जाएगा। वहीं rjd विधायक फतेह बहादुर सिंह राम के अस्तित्व पर सवाल उठा चुके हैं, मंदिर पर सवाल उठा चुके हैं और मां सरस्वती सहित ब्रह्मा जी पर भी सवाल उठा चुके हैं। प्रोफेसर चंद्रशेखर ने रामचरितमानस को उन्माद फैलाने वाला ग्रंथ कहा था। लालू प्रसाद बयान दे चुके हैं कि वे राम मंदिर के उद्घाटन कार्यक्रम में नहीं जाएंगे। लालू प्रसाद की पार्टी के विधायक और बिहार सरकार के मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर रामचरितमानस को उन्माद फैलाने वाला धर्म ग्रंथ कह चुके हैं। तो आपने सुना केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे को, जिन्होंने कहा कि आज राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर देश के कई राज्यों में छुट्टी घोषित किया गया। हालांकि बिहार सरकार ने ऐसा नहीं किया है।
साथ ही उन्होंने बिहार सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि इनको हाथ उल्टा कर नमाज पढ़ने में दिक्कत नहीं होती है, लेकिन मंदिर का घंटी बजाने में इन्हें तकलीफ होती है। तो वहीं bjp प्रवक्ता कुंतल कृष्ण ने तेज प्रताप यादव और तेजस्वी यादव समेत बिहार सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि जब भी लालू परिवार सत्ता में आता है तो बिहार में राक्षस राज एवं जंगल राज फैल जाता है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल eknews24 को सब्सक्राइब कर ले। यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।